नमस्कार दोस्तों, समय समय पर दुनिया खत्म होने की भविष्यवाणियां भी आती रहती हैं, लेकिन अभी दुनिया खत्म होने में काफी वक्त है। भारत के कुछ गुफाएं और मंदिर ऐसे हैं जहां यह रहस्य छुपा हुआ है। पाताल भुवनेश्वर दरअसल एक प्राचीन और रहस्यमयी गुफा है जो अपने आप में एक रहस्यमयी दुनिया को समेटे हुए है। गुफा में पहुंचने पर एक अलग ही अनुभूति होती है, जैसे कि आप किसी काल्पनिक लोक में पहुंच गए हों। गुफा में उतरते ही सबसे पहले गुफा के बाईं तरफ शेषनाग की एक विशाल आकृति दिखाई देती, जिसके ऊपर विशालकाय अर्धगोलाकार चट्टान है, जिसके बारे में कहा जाता है कि शेषनाग ने इसी स्थान पर पृथ्वी को अपने फन पर धारण किया है। अगर आपकी भगवान में आस्था है और ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो वीडियो न्यू लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो। उत्तराखंड की पहाड़ी वादियों के बीच बसे सीमांत कस्बे गंगोलीहाट की पाताल भुवनेश्वर गुफा किसी आश्चर्य से कम नहीं है। सृष्टि की रचना से लेकर कलयुग का अंत कब और कैसे होगा, इसका पूरा वर्णन भी यहाँ पर है। यह पत्थरों से बना एक एक शिल्प तमाम रहस्यों को खुद में समेटे हुए हैं। मुख्य द्वार से संकरी फिसलन भरी अस्सी सीढ़ियां उतरने के बाद एक ऐसी दुनिया नुमाया होती है जहां युगों युगों का इतिहास एक साथ प्रकट हो जाता है। गुफा में बने पत्थरों के ढांचे देश के आध्यात्मिक वैभव की पराकाष्ठा के विषय में सोचने को मजबूर कर देते हैं। ये एकमात्र ऐसा स्थान है जहां पर चारों धामों के दर्शन एक साथ होते हैं। शिवजी की जटाओं से बहती गंगा की धारा यहाँ नजर आती है तो अमृत कुंड के दर्शन भी यहाँ पर होते हैं। ऐरावत हाथी भी आपको यहाँ दिखाई देगा और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार स्वर्ग का मार्ग भी यहाँ से शुरू होता है। स्कंद पुराण में इस गुफा के विषय में कहा गया है कि इसमें भगवान शिव का निवास है। सभी देवी देवता इस गुफा में आकर भगवान शिव की पूजा करते हैं। गुफा के संकरे रास्ते से जमीन के अंदर आठ से दस फीट अंदर जाने पर गुफा की दीवारों पर शेषनाग सहित विभिन्न देवी देवताओं की आकृति नजर आती है। मान्यता है कि पांडवों ने इस गुफा के पास तपस्या की थी। बाद में आदि शंकराचार्य ने इस गुफा की खोज की। इस गुफा में चार खंभा है जो चार युगों अर्थात सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग तथा कलयुग को दर्शाते हैं। इनमें पहले तीन आकारों में कोई परिवर्तन नहीं होता, जबकि कलयुग का खंभा लंबाई में अधिक है और इसके ऊपर छत से एक पिंड नीचे लटक रहा है।
यहाँ के पुजारी का कहना है कि सात करोड़ वर्षों में यह पिंड एक इंच बढ़ता है। मान्यता है कि जिस दिन यह पिंड कलयुग के खंभे से मिल जाएगा, उस दिन कलयुग समाप्त होगा और महाप्रलय आ जाएगा। पौराणिक महत्व पुरातात्विक साक्ष्यों की माने तो इस गुफा को त्रेता युग में राजा ऋतुपर्ण ने सबसे पहले देखा। द्वापर युग में पांडवों ने यहाँ चौपड़ खेला और कलयुग में जगतगुरु शंकराचार्य का 822 ई के आसपास इस गुफा से साक्षात्कार हुआ तो उन्होंने यहाँ तांबे का एक शिवलिंग स्थापित किया। इसके बाद चंद राजाओं ने इस गुफा के विषय में जाना और आज यहाँ देश विदेश से सैलानी आते हैं एवं गुफा के स्थापत्य को देख दांतों तले उंगली दबाने को मजबूर हो जाते हैं। मान्यताएं चाहे कुछ भी हो पर एक बारगी गुफा में बनी आकृतियों को देख लेने के बाद उनसे जुड़ी मान्यताओं पर भरोसा किए बिना नहीं रहा जाता। गुफा की शुरुआत में शेषनाग के फनों की तरह उभरी संरचना पत्थरों पर नजर आती है। मान्यता है कि धरती इसी पर टिकी है। आगे बढ़ने पर एक छोटा सा हवन कुंड दिखाई देता है। कहा जाता है कि राजा परीक्षित को मिले श्राप से मुक्ति दिलाने के लिए उनके पुत्र जन्मेजय ने इसी कुंड में सभी नागों को जला डाला, परंतु तक्षक नाम का एक नाग बच निकला जिसने बदला लेते हुए परीक्षित को मौत के घाट उतार दिया। हवन कुंड के ऊपर इसी तक्षक नाग की आकृति बनी है। आगे चलते हुए महसूस होता है कि हम किसी की हड्डियों पर चल रहे हों। सामने की दीवार पर काल भैरव की जीभ की आकृति दिखाई देती है। कुछ आगे मुड़ी गर्दन वाला गरुड़ एक कुंड के ऊपर बैठा दिखाई देता है। माना जाता है कि शिवजी ने, ने इस कुंड को अपने नागों के पानी पीने के लिए बनाया था। इसकी देखरेख गरुड़ के हाथ में थी, लेकिन जब गरुड़ ने ही इस कुंड से पानी पीने की कोशिश की तो शिवजी ने गुस्से में उसकी गर्दन मोड़ दी। कुछ आगे ऊंची दीवार पर जटानुमा सफेद संरचना है। यहीं पर एक जलकुंड है। मान्यता है कि पांडवों के प्रवास के दौरान विश्वकर्मा ने उनके लिए यह कुंड बनवाया था। गुफा की शुरुआत पर वापस लौटने पर एक मनोकामना कुंड है। मान्यता है कि इसके बीच बने छेद से धातु की कोई चीज पार करने पर मनोकामना पूरी होती है। आश्चर्य ही है कि जमीन के इतने अंदर होने के बावजूद यहाँ घुटन नहीं होती, शांति मिलती है। देवदार के घने जंगलों के बीच बसी रहस्य और रोमांच से सराबोर पाताल भुवनेश्वर की गुफा की सैलानियों के बीच आज एक अलग पहचान है। कुछ श्रद्धा से, कुछ रोमांच के अनुभव के लिए और कुछ शीतलता और शांति की तलाश में यहाँ आते हैं।
ये सब सुनने में किसी कहानी की तरह लगते हैं, लेकिन धर्म में अगर आपकी जरा सी भी आस्था है तो इस स्थान पर पहुंचने के बाद आप इन चीजों पर यकीन करने से खुद को चाहकर भी नहीं रोक सकते। इस स्थान पर ऊपर वर्णित आकृतियां भले ही निर्जीव हो, लेकिन वास्तव में ये इतनी सजीव लगती हैं कि आप इन्हें चाहकर भी नजरअंदाज नहीं कर सकते। पाताल भुवनेश्वर गुफा का विस्तृत वर्णन स्कंद पुराण के मानस खंड के 103 अध्याय में मिलता है। पाताल भुवनेश्वर अपने आप में एक दैवीय संसार को समेटे हुए हैं। मित्रों, अगर आपको यह पौराणिक वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने मित्रों में जरूर शेयर करें और यदि आपके मन में इस वीडियो से जुड़ा हुआ कोई प्रश्न या कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिए। धन्यवाद।